भगवानपुर प्रखन के सरहिया पंचायत का एक मामला सामने आया है जहां सरहिया पंचायत के मुख्या उमेश दूबे उर्फ मंटू दूबे ने एक वार्डे सदस्य के बेटे को जाती सुचक गाली देते हुए बुरी तरह से पीट कर घायल कर दिया जानकारी के मुताबिक बताया गया कि भगवानपुर प्रखन के सरहिया पंचायत अंतरगत मसी गाउनिवासी रामनगीना राम के पुत्र अरविंद्र कुमार राम बताया गया है जबकि रामनगीना राम की पत्नी ललिता देवी मसी गाउ में वार्डे सदस्य के पुत्र अर अपने आवाज पर बुलाया जा मुख्या और वाड़े सदसी के बेटे के बीच कुछ बातचीत के दुरान बगजक हो गया जा मुख्या उमेश दूबे और मंडू दूबे ने जाती सुचक गाली देते हुए लोहे की रड और डंडे से मार कर गंभी रूप से खायल कर दिया मुख्या जी के दुवार पर मुझे बुलाये हैं और मुख्या जी पाइप जेसपी से तोड़ दिया थे कौन से गाम है मसाही गाम है अचा अब सरगारी पाइप नेजल का पाइप तोड़ दिया है मुख्या जी और हम जाकर बोले कि उसको बनवा दिया जए मुख्या जी तो बोले कि नहीं बनवाएंगे हम, तुम बनवाओ, रट समारे हैं लोहा कर थाई नाडवल का बठे थे जहां, उसके बाद लाते समारे, अगर धके दिये और जहम चल दिये तक तक से बोले कि चमार सियर कोमका समझते हैं चमार कहीं के उसके बाद भववां सदर अस्पताल में इलाज कराने के बाद आवेदन देने के लिए STAC भववां थाना पहुचा हुआ है, वहीं वाड सदेस ललिता देवी ने बताया कि स्वाड साथ में नलजल योजना की टंकी खराब हो गई थी, जिसको लेकर बनवाने के लिए जब मे देने के लिए हम लोग पहुचे हुएं, ताकि इस मामले को लेकर मुख्या के उपर कारेवाई की जा सके. पाकड़ के लगला हमारे, इंकर बाब पापा गई लगला हमारे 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 के लिए भबगा से रवी जडेजा की रिपोर्ट इस ख़बर को यूटूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को दबाईए अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेस को फॉलो लाइक और वीडियो को सेर कीजिए और क्यामोर्जले की तमाम ख़बरे सबसे पहले अपने फोन पर पाने के लिए प्ले इस तोर से कैमोर्ज अप को इंस्टॉल कीजिए